नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News, जितेंद्र चोपड़ा के साथ। आज हम लोग आए हुए हैं भारतीय गौ क्रांति मंच राजस्थान प्रदेश अध्यक्ष ताराचंद कोठारी जी से हम बात करेंगे आज। सर बताएं हमें, अभी आपने क्या अभियान चला रखा है?
हम भारतीय गौ क्रांति मंच पूरे देश में गौ माता को राष्ट्र माता का दर्जा दिलाने, सम्मान दिलाने के लिए दिल्ली में 2014, 2016, 2018 में बहुत बड़े आंदोलन कर चुके हैं रामलीला मैदान में। परम पूज्य गोपाल मणि जी महाराज जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जिन्होंने ये गौ माता को राष्ट्र माता बनाने का अभियान शुरू किया, जो करीब आज 10-12 साल हो गए हैं, और उन्होंने अथक परिश्रम से पूरे देश के कोने-कोने में हम गए हैं और ये जागृति हमने लाए हैं कि गौ माता को राष्ट्र माता का दर्जा दिलाया जाए भारत सरकार से। क्यों कि हमारा कानून अभी गौ माता को पशु मानता है और साथ में पशु को काटने की इजाज़त देता है, जो एक तरह से हमारी गौ माता के साथ में अपमान है, अन्याय है। गौ माता बोल नहीं सकती, तो इसका अर्थ ये नहीं है कि हमारी देश की सरकार या हम करोड़ों जो हिंदू अपने जिनकी गौ माता माता मानते आस्था है, तो उनका अपमान किया जाए। तो ये हम बार-बार सरकारों से मांग करते आए हैं। और अभी 20 नवंबर 2023 को दिल्ली के रामलीला मैदान में एक बहुत बड़ा आंदोलन हमारे गुरुदेव के सानिध्य में होने जा रहा है, जिसमें पूरे देश के शंकराचार्य और जितने भी संत महात्मा हैं वो बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा ले रहे हैं कि गौ माता को राष्ट्रमाता का दर्जा दिया जाए। गौ माता एक ऐसा प्राणी है, एक ऐसे हमारी माता है कि पृथ्वी पे उसके मुकाबले में को न कोई संत है, न कोई महात्मा है, न किसी भी धर्म का कोई भी भगवान है जिसका जैसे गो गोबर और गोमूत्र काम आता है, वैसा किसी का भी नहीं आता। इसलिए ये हमारे को सोचने का सवाल है कि हम उसको पशु कैसे कह सकते हैं। पशु कहना अपनी माँ को गाली देने के समान है। इसलिए हम चाहते हैं कि गौ माता को राष्ट्रमाता का सम्मान मिले।
आपने पहले भी अभियान चलाया इसका?
जी हाँ, 2014, 2016, 2018 में इसी रामलीला मैदान में ही हमने लाखों गौ भक्तों ने यह हुंकार भरी कि गौ माता को राष्ट्रमाता का दर्जा दिलाया जाए। लेकिन अभी तक भारत सरकार ने या केवल मात्र हिमालय और उत्तराखंड ने वहाँ के असेंबली में ये पास किया है, बाकी किसी राज्य ने अभी तक ये पास नहीं किया। ये बड़ी शर्म की बात है और हम सनातनियों के लिए एक चैलेंज है, ये हमारे धर्म पे आघात है कि हमारी माता को कोई पशु कहे। और मैं पूरे देश की जनता से, हमारे देश के सभी सनातन भाइयों से, साधु संतों से ये विनम्र आपके द्वारा ये निवेदन कर रहा हूँ कि वो लाखों की संख्या में दिल्ली 20 नवंबर को रामलीला मैदान में पहुंच करके और गौमाता को राष्ट्रमाता का दर्जा दिलाए। हमने इसके लिए हमारा ये अपनी मेरी फेसबुक वगैरह पे हमने ये डिटेल भी डाली हुई है और जिसमें जो भी आर्थिक सहयोग भी कोई करना चाहे तो अवश्य करे। और हम मैं ये भी चाहता हूँ कि मेरे साथ में अभी मेरे युवा क्रांतिकारी संत भागेंद्र जी व्यास भी उपस्थित हैं, जो इस बारे में आपको और डिटेल में बतलाएंगे। जब मैं चाहता हूं कि आपका ये जो दर, आपका जो ये न्यूज़ चैनल है, इसके ज़रिए आप हमारी ये भावना करोड़ों लोगों तक पहुंचाएं और इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, ताकि वो वहाँ पहुँचे, क्योंकि लोकतंत्र में संख्या बल ही मेन होता है, इसलिए संख्या बल के हिसाब से ही कानून में संशोधन होता है। तो कानून में हर हर तरह से हमको 20 नवंबर 2023 को संशोधन करवाना ही है। तो इसके लिए हम सब कटिबद्ध हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो उल्टा यह सही नहीं होगा और देश में अमन चैन में भी कहीं कोई बाधा आएगी तो उसके लिए सरकारें जिम्मेवार होगी। इसलिए मैं हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं और पूरे संतों से अपने मतभेद भुला करके और बाई बीस नवंबर 2023 को दिल्ली रामलीला मैदान में पहुंचे और अपने शिष्यों को, अपने जितने भी इष्ट मित्र मिलने वालों को भी ये तुरंत मैसेज दे कि 20 नवंबर गोपाष्टमी के दिन गौमाता को राष्ट्रमाता बनाने के लिए दिल्ली रामलीला मैदान पहुंचना है। जय गौ माता, जय भारत माता।
भागेंद्र व्यास जी, आप क्या कहना चाहते हैं इसके बारे में?
आप सभी को जय गौ माता की, आप सभी को राधे राधे। अभी हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय ताराचंद कोठारी जी भाई साहब ने आपके Janta darbar News के माध्यम से बता बता दिया सारा विस्तार से, और इन्होंने 14, 16, 18 में आंदोलन भी किए और अब की बार 2023 में जो 20 नवंबर गोपाष्टमी के दिन जो आंदोलन होने जा रहा है, इसमें हमारी सरकार से यही मांग है कि अभी सरकार ने इसको सुना नहीं, अभी पशु का दर्जा दिया है। हम सभी ये चाहते हैं कि गौ माता को अपना सम्मान रूपी राष्ट्रीय माता का दर्जा मिले, जिससे हमारी गौ माता एक गौ मंत्रालय विभाग बने, जिसके गौ माता के ऊपर एक कानून बनेगा और जिससे गौ हत्याएं बंद होंगी। तो हमारा उद्देश्य यही है कि गौ माता को राष्ट्र माता का दर्जा दिया जाए, जिसके परम पूज्य जो भारतीय गौ क्रांति मंच के संस्थापक हैं, उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष भी कह सकते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि हर सनातनियों में जो गौ माता की जो प्रेरणा जो जागी है, ऐसे परम पूज्य पाद गोपाल मणि जी महाराज ने जो जगाई है, वो महाराज जी के परम सानिध्य में, सभी संतों के सानिध्य में दिल्ली में बहुत बड़ा गौ प्रतिष्ठा आंदोलन किया जा रहा है, जिसकी राजस्थान की कमान अभी हमारे आदरणीय ताराचंद कोठारी जी भाई साहब पूरी राजस्थान में पूरा काम देख रहे हैं भारतीय गौ क्रांति मंच का। तो इन्हीं के भी सानिध्य में राजस्थान की टीम काफ़ी जुड़ी हुई है और हम ये निवेदन करेंगे सबसे कि अधिक से अधिक संख्या में वहाँ पहुँचें और राजस्थान राज्य से भी लाखों की संख्या में लोग दिल्ली में भी पहुँचेंगे। और आपके Janta darbar News के माध्यम से मैं कहना चाहूँगा कि जहाँ तक भी ये बातें पहुँचे हर सनातनी गौभक्त गौभक्तों के पास कि अधिक से अधिक संख्या में 20 नवंबर को दिल्ली वहाँ पहुँचें। और आपका जो सहयोग हमको मिल रहा है इस Janta darbar News के माध्यम से, तो आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद और साधुवाद।
जो आपने पहले आंदोलन किया था उस टाइम क्या रिस्पॉन्स आया गवर्नमेंट का?
उस समय जो आंदोलन हुए थे तो सरकार क्या करती है, कह तो देती हैं, लेकिन आप सब जानते हैं सरकार की राजनीति क्या होती है, कहना कुछ करना कुछ होता है। जब समय नज़दीक चुनावों का आता है तो माहौल बना देती है, उसके बाद सरकारें भूल जाती हैं। कि कहने का मतलब ये है कि हमारे धर्म के साथ सरकार भी कई बार खिलवाड़ भी कर देती है, कह देती है, लेकिन हमारे काम नहीं करती। तो इसको हमको बहुत बड़ा आहत होता है हमारे धर्म के ऊपर जब ऐसा होता है, बहुत बड़ी दुख की बात है। लेकिन अब की बार हम ये मानो कि चेतावनी भी मानो सरकार के लिए कि जब हमारे राष्ट्र के प्रति राष्ट्र की सरकार है, सनातनी सरकार है, तो सबसे बड़ी दुख की बात तो हम सनातनियों को है कि हमारे सनातनियों ने सनातन धर्म की सरकार बनाई है जो वहाँ बैठी है, तो उनको भी विचार करना चाहिए कि हमारे हर एक एक सनातनी की आस्था हमसे जुड़ी है, तो उनकी बातों को स्वीकार करना चाहिए और मानना भी चाहिए और गौ माता को राष्ट्रमाता घोषित करना चाहिए।
सरकार से आप क्या अपील चाहते हैं?
मैं ये चाहता हूँ कि जब हमारी सरकार धारा 370 हटा सकती है और हमारा जो ये है कि वो राम मंदिर का मुद्दा सुलझा सकती है, जो इतने सालों से वो पेंडिंग था, जिसके अंदर में पूरे देश में ये ये चल रहा था कि पता नहीं कभी जब भी राम मंदिर का ये मसला आएगा तो पता नहीं कितना खून खराबा होगा, ये धारा 370 हटेगी तो कितना नुकसान होगा या क्या क्या होगा। लेकिन क्या हुआ, कुछ नहीं, देश में शांति है। तो फिर गौमाता राष्ट्रमाता क्यों नहीं बन सकती? क्यों गौमाता को तो सभी माता कहते हैं, उसका तो किसी के साथ में विरोध है ही नहीं, और वो तो सब, सब उसका समान रूप से दूध पीते हैं और उसे आशीर्वाद लेते हैं। तो ये मेरा मानना है कि सरकार को ये तो तुरंत मान लेना चाहिए और तुरंत प्रभाव से गौमाता को राष्ट्रमाता घोषित करना चाहिए, ताकि अननेसेसरी जो हमारा इतना आंदोलन होते हैं, जितना देश का इतना फ्यूल नष्ट होता है, पेट्रोल डीजल इतना, और हमारी मैन पावर इतना उसका वेस्ट होती है, वो एक अच्छे काम में लगे, देश की उन्नति में लगे तो ज़्यादा अच्छा है। और गौमाता के गोबर और गौमूत्र से तो ऐसी दवाइयाँ बनाई जा सकती है जिससे कैंसर जैसे भयानक रोग वो ठीक होते हैं। तो मेरी ये भारत सरकार से और सभी देश की जो राज्य सरकारें हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, तो इसको पूरा समर्थन देना चाहिए, बल्कि ये मांग करनी चाहिए तुरंत भारत सरकार से, हर सरकार को कि गौ माता को राष्ट्रमाता तुरंत घोषित करे। इसमें किसी को भी किसी तरह का मैं समझता हूँ ऑब्जेक्शन है ही नहीं, तो फिर इसको इतना लंबा टालने का क्या फ़ायदा। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तब से ये बात थी कि देश आज़ाद होते ही गौ माता को उसका सम्मान दिया जाएगा, राष्ट्रमाता घोषित की जाएगी। फिर इसमें इतने साल लगने का कोई कारण नहीं है। तो मेरे हाथ जोड़ के विनती है सभी से, सरकारों से भी और संत महात्माओं से, कि वो अपना स्थान, अखाड़ा, मंदिर, जहाँ जहाँ भी वो विराजमान है, तुरंत प्रभाव से वो छोड़ दें और इस मुहिम में जन जन तक पहुंच करके दिल्ली को जब को इतने करोड़ों लोगों को पहुंचा दे कि भारत सरकार को तुरंत ये मांग गौ माता राष्ट्र माता घोषित करनी पड़े।